अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, Anazokitchen में आपका मोस्ट वेलकम है। आज Anazokitchen में जो रेसिपी शेयर होने वाली है वो बहुत ही डिलीशियस है। ऐसी रेसिपी बेहद सब लोग पसंद करते हैं और उम्मीद है कि आपको भी ये रेसिपी बेहद पसंद आने वाली है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, ये कैसे बनते हैं। तो यहाँ मैंने दो टुकड़ा अदरक का लिया है, इसको मिक्सर के जार में ऐड कर देंगे। आठ से दस लहसुन की कलियाँ, इन सबको भी ऐड करेंगे। और अनियन एक मीडियम साइज़ की उसको मैंने ग्राइंड किया और उसके अरक छलनी में छान लिया और ये बिल्कुल प्याज विदाउट पानी के हो गया, मैंने इसमें ऐड कर दिया। अब ये जो है हरी धनिया और हरी मिर्च वो भी मैंने ऐड कर दी। चार से पाँच मैंने हरी मिर्च ली। अब एक नींबू का रस इसमें ऐड कर दिया। थोड़ा सा गरम मसाला, होममेड गरम मसाला खुशबू से भरा हुआ इसमें ऐड कर देंगे और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेते हैं। तो ये मैं देखिए मैंने इसे फ़ाइन पेस्ट बना लिया है। और इधर चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ तेल मैंने पतीले में ऐड कर दिया है, तेल तड़क चुका है। तो अब जो है इसमें मैं अनियन एक मीडियम साइज़ की काट कर इसमें स्लाइस ऐड कर दी। दो तेज़पत्ता, दो दालचीनी की स्टिक, दो छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची, इन सबको अच्छे से ब्राउन होने तक इंतज़ार करते हैं। ये ब्राउन हो चुका है। अब इसमें मसाला ऐड करेंगे। तो वन टेबल स्पून टर्मरिक पाउडर मैंने ऐड किया। अब इसमें वन टेबल स्पून मैंने गार्लिक का paste, one tablespoon red chilli powder और इसे अब अच्छे से भून लेंगे, थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। तीखा और नमक हमेशा अपने अकॉर्डिंग ही डाला करें, मैं हर रेसिपी में यही बात कहती हूँ। अब इसमें एक टमाटर की प्यूरी इसमें ऐड कर दी और इसे काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें वन टीस्पून काली मिर्च कुटी हुई और वन टीस्पून ज़ीरा कूटा हुआ मैंने इसमें ऐड कर दिया है और फिफ्टी ग्राम्स फ्रेश क्रीम मैं ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो घर की दूध की मलाई भी इसमें ऐड कर सकती हैं, जो ताज़े दूध की होती है उसमें ऐड कर सकती हैं बिल्कुल ईज़िली। इस तरह से इसे मिक्स कर लेंगे और इसे धीमे धीमे भूनते रहेंगे। मसाला काफ़ी अच्छे से भुनना है। इसमें चार पीस मैं चिकन के ऐड कर रही हूँ और इसे भी इसमें होने देते हैं और इसे अब कवर, कवर कर देंगे और इसे फिर थोड़ी देर के बाद खोल कर देख लेंगे कि मसाला कितना हुआ है। सॉरी, मैं नमक डालना भूल गई थी, मैंने खोल कर फिर से इसमें नमक डाला है। सॉल्ट आप इसमें पहले ही डाल लिया, डाल लें। चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। यहाँ मैंने कीमा चिकन का लिया है और इसमें जितने मसाले मैंने ग्रीन पीस कर रखे थे वो सब ऐड कर दिया। इसमें कूटा हुआ काली मिर्च और एक ब्राउन अनियन इसमें करके मैंने डाल दिया है और ये कूटा हुआ ज़ीरा मैं ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे और चिली फ्लेक्स मैंने डाल दिया हाफ टी स्पून। अब इन सबको काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इधर मसाला भी बिल्कुल अच्छे से हो चुका है, ये देखिए। अब यहाँ पे क्या करना है वो मैं आपको बताती हूँ।
यहाँ जो है सारे जो पीसेस चिकन के मैंने डाले थे उन सबको मैं निकाल लूँगी और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लूँगी। यहाँ जो है मैंने चिकन को काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें Charkol डालेंगे, इसमें थोड़ा सा आप चाहे देसी घी, कुकिंग ऑयल कोई सा भी डालकर इसे स्मोक दे सकती हैं। और मैंने कवर कर दिया है। यहाँ मैंने इसका पेस्ट बना लिया था चिकन के पीसेस का, उसे भी इसमें मिक्स कर दिया। मसाले में मैंने मिक्स किया है और मिक्सर के जार में जो लगा हुआ था उसे भी धोकर इसमें ऐड कर दिया। अब इसे काफ़ी अच्छे से, ये तो भून चुका था, फिर से और थोड़ा भून लेंगे मसाले को। और जितने गरम मसाले इसमें मैंने डाले हैं वो सब मैं निकाल लूँगी कि सारे फ्लेवर आ चुके हैं इसमें। और इधर जो है seek kabab की भी तैयारी हो चुकी है, इसमें स्मोकी फ्लेवर आ चुके हैं बिल्कुल Charkol वाले। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हाथ में मैंने थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लिया है और इस तरह से एक पेंसिल ली है और इस तरह से छोटा या बड़ा अपने अकॉर्डिंग ही बनाएं। तो ये देखिए इस तरह से आप करते हुए बहुत ईजिली निकल जाता है। बस इस तरह से आप निकाल लें। इस तरह से मैंने सब बनाया है, ये देखिए। तो आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सेम प्रोसेस से इसी तरह से बनाएं, बहुत ही इजी, बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होगा। अगर इसका शेप बिगड़ जाए तो इस तरह से हाथ से कर लें। ये देखिए इस तरह से कर लें, बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार होगा। सेम प्रोसेस से मैंने सारे बना लिए। चलिए फ्राई की तरफ चलते हैं। तो यहाँ मैंने तेल डाला, अब इसमें सारे एक एक करके सारे पीसेस को डाल देंगे। Seek kabab को डाल देंगे इसमें और इसे फ्राई कर लेंगे। और बिल्कुल धीमी आंच रखेंगे, बिल्कुल मीडियम आंच पर इसे फ्राई करेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे और बहुत ही धीमे आंच पर इसे फ्राई करेंगे ताकि बहुत ही अच्छा फ्राई हो। तो ये देखिए मैंने गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई किया। अब इसे निकाल लेते हैं। वीडियो वॉच करने के बाद आपको अगर ऐसा लगे कि ये रेसिपी अच्छी है तो एक लाइक ज़रूर कर दिया करें, उससे हौसला अफजाई हो जाती है। तो ये अब ये जो है फ्राई हो चुका है। अब इसे मसाले में ऐड कर देते हैं। मसाला बिल्कुल अच्छे से भुन चुका था, तेल सरफेस पे आ चुके थे, तभी जहाँ समझें कि मसाला हमारा भुन चुका है। अब इसे कवर कर देते हैं, बिल्कुल धीमे इसे चला लेंगे, ये टूटेगा नहीं, बेफिक्र रहें। अब इसे मैंने खोल कर देखा, आप इसमें हाफ गिलास पानी ऐड कर देंगे। ग्रेवी अपने अकॉर्डिंग ही रखें, ऐसे इसकी ग्रेवी तीखी रहती है तो ज़्यादा अच्छा लगता है। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार हुआ है। चलिए अब इसे डिश आउट करते हैं। फ्लेम को किया मैंने ऑफ और इसे अब डिश आउट की तैयारी करते हैं। अब यहाँ पर एक काम इसमें और भी अभी बाकी है। तो अब जो है इसमें क्या करेंगे, मैं देसी घी ले रही हूँ और इसमें थोड़ा सा ज़ीरा डाला और इसे तड़कने दिया। उसके बाद इसमें छोका लगा दिया। इससे इसके फ्लेवर काफ़ी इन्हेंस हो गए। बहुत ही ज़बरदस्त माशाअल्लाह, सब लोग कह रहे हैं क्या बना है, बहुत ही खुशबू पूरे घर में रोमा हो रहा है। इसे सर्व करें हरी धनिया, हरी मिर्च और नींबू के साथ, और ये रुमाली रोटी ज़ीरे चावल के साथ बेहद टेस्टी लगते हैं। तो आप भी अपने kitchen में इसे ज़रूर ट्राई करें और उम्मीद है कि ये रेसिपी बेहद पसंद आएगी। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको कि आप तक हमारी रेसिपी ज़रूर पहुँचे और बेल आइकन दबाना ना भूलें क्योंकि मेरी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हो चुका है। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में नेक्स्ट वीडियो के साथ।